ओम शांति। आज 17 दिसंबर 2023 है। दुनिया में पर्सनालिटी का बहुत ख्याल रखते हैं लोग, और बाबा ने भी इस रूहानी दुनिया में, इस अलौकिक दुनिया में भी हमारी पर्सनालिटी क्या होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए, ये बात बताई है। तो आइए आज के Slogan द्वारा जानते हैं। बुद्धि का हल्कापन व महीनता ही सबसे सुंदर पर्सनालिटी है। इस स्थूल जगत में इन स्थूल नेत्रों द्वारा स्थूल शरीरों को ही देखते हैं और इन स्थूल शरीरों के संबंधियों, तत्वों, पदार्थों को ही देखते हैं और उसी स्थूलता के आधार से लोगों की पर्सनालिटी को हम खुद ही तय कर लेते हैं। दुनिया के अंदर, इस कलयुगी जगत के अंदर स्थूल पर्सनालिटी के दो महत्वपूर्ण आधार हैं। वो है शरीर का हल्कापन, यानी शरीर पतला होना चाहिए, और दूसरा शरीर फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। और उसी के आधार से बाबा ने भी बताया है कि इस रूहानी अलौकिक ब्राह्मण जीवन में भी हमारी जो रूहानी पर्सनालिटी है वो भी आधारित है, और वो है बुद्धि की महीनता और बुद्धि का हल्कापन। हल्कापन अर्थात लाइटनेस, बुद्धि लाइट हो, हल्का हो, फ्लेक्सिबल हो, इजीनेस हो, बुद्धि के अंदर रिजिलियंस पावर हो, इसको कहा जाता है हल्कापन। क्योंकि जो जितना हल्का होता है शारीरिक रूप से भी वो उतना ही फ्लेक्सिबल होता है और उतना ही एक्टिव एंड अलर्ट होते हैं। तो बुद्धि का हल्कापन माना अलर्टनेस, इजीनेस, मोल्ड होने की शक्ति। और दूसरा है बुद्धि की महीनता। बुद्धि कितनी महीन है, महीनता अर्थात बुद्धि की गहराई, कोई भी चीज़ को समझने की गहराई, बहुत अच्छी तरह से यथार्थ रीति समझना, ये बुद्धि की महीनता है। और महीनता अर्थात मैच्योरिटी, महीनता अर्थात स्टेबिलिटी। तो बुद्धि की महीनता और बुद्धि का हल्कापन हम कैसे अपने जीवन में लाएं, इसके लिए बाबा ने दो बातें बताई हैं। एक तो कहा है बुद्धि को हल्का रखने के लिए हमारे को बुद्धि का भोजन जो संकल्प है वो भी हल्का रखना पड़ेगा।
अगर व्यर्थ संकल्प, नकारात्मक संकल्प, फालतू या एक्स्ट्रा संकल्प हम बुद्धि को देते रहते हैं तो बुद्धि भारी हो जाता है, बुद्धि उड़ नहीं पाती है। इसलिए बुद्धि को हमें शुद्ध भोजन, सात्विक भोजन और पौष्टिक भोजन देना होगा। वो है ज्ञान का चिंतन, सकारात्मक चिंतन, श्रेष्ठ संकल्प का भोजन। और दूसरी बात, बुद्धि की महीनता के लिए बाबा ने कहा है एक्सरसाइज करनी है, बुद्धि द्वारा ड्रिल्स करने हैं, अशरीरीपन का एक्सरसाइज, ड्रिल। अपने आप को फरिश्ता, ब्राह्मण सो फरिश्ता, फरिश्ता सो देवता बनने का जितना जितना हम ये एक्सरसाइज व ड्रिल करेंगे उतना उतना बुद्धि के अंदर शक्ति आए, आ जाएगी, स्टेबिलिटी आएगी, मैच्योरिटी आएगी। यही है बुद्धि की महीनता। इन दोनों बातों से हमारी आत्मा की पर्सनालिटी बहुत सुंदर बनेगी और सबके समक्ष बहुत पवित्रता की, दिव्यता की पर्सनालिटी की चमक सबको दिखाई पड़ेगी। ओम शांति।